हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। ठंड के मौसम में यकीनत मानिए दिन छोटे होते हैं और समझ में नहीं आता है कि न्यूज़ जो है कहाँ से किस तरह निकालनी है। चलिए तो ऐसी ही खबर लेकर आए हैं हम आपके लिए। सबसे पहले तो हम बात करेंगे आपके प्यारे से rajan shahi की। जब से उन्होंने शो में लीप देने की जो है न्यूज़ सोशल मीडिया में दी, या जब से उनके शो में लीप आने वाले की खबर सामने आई थी, तब से वो सोशल मीडिया में छाए रहते हैं। फिर चाहे वो नेगेटिव के लिए छाए रहे, पॉजिटिव के लिए छाए रहे, नई कास्ट को लेकर छाए रहे, चाहे जो भी हो। ऐसे में जो है जब इंसान किसी प्रॉब्लम से बाहर निकलता है तभी वो अपनी जर्नी के बारे में बताता है। हकीकत यही है कि जब आप सक्सेस हो जाते हैं तो मीडिया का कैमरा तो छोड़ो, हर कोई आपको देखने के लिए बेताब रहता है। ऐसे में rajan shahi ने ये रिश्ता में कई लीप दे चुके हैं, लेकिन इस लीप से वो काफ़ी परेशान हुए हैं। वजह ये थी कि जो है फैंस एकदम शौक हो गए कि rajan shahi के ये रिश्ता इतनी जल्दी लीप दिया जा रहा है। जहाँ पे कुछ अच्छी न्यूज़ भी वायरल हुई, काफ़ी बुरी न्यूज़ भी वायरल हुई, उन्हीं के बीच में rajan shahi को भी टारगेट किया गया। फैंस के हत्थे चढ़े थे rajan shahi. जब सोशल मीडिया में rajan shahi के खिलाफ और उनकी फैमिली के खिलाफ शब्दों को यूज़ किया गया था, ऐसे में rajan shahi उन दिनों चुप बैठे थे क्योंकि उन्होंने लीप ही दिया था और वो ऐसा कुछ नहीं करना चाह रहे थे जो फैंस नाराज हो। वो चुप रहे, लेकिन जैसे ही उनके शो ने टीआरपी में कमाल किया, तुरंत जो है rajan shahi ने एक इंटरव्यू दिया और वहां अपनी चौथी जनरेशन के बारे में बताया कि कैसे उन्होंने शुरू की, क्या वजह थी, क्या लोग उन्हें कमेंट कर रहे थे। फिर उन्होंने लास्ट में यही बोला, भाई देखना है देखो, पसंद नहीं आ रहा है तो छोड़ दो, ज़बरदस्ती कुछ नहीं है। जब इंसान कहता है ना सक्सेस ले लेता है तो वो ये वर्ल्ड बोल सकता है, क्योंकि उसके साथ उसके फैंस जुड़ चुके हैं और फैंस पावर साफ जो है हर जगह नज़र आती है। तो ऐसे में rajan shahi के शो में आपके जो yeh rishta kya kehlata hai कि rajan shahi की जो बेटी है आपकी ईशिका, उसको भी जो है टारगेट किया गया। rajan shahi को उल्टे सीधे कमेंट किए गए, जहां rajan shahi ने बताया कि जब भी हमने लीप दिया है फैंस ने हमसे जो है उल्टे सीधे सवाल किए हैं, फैंस हमसे नाराज़ हुए हैं, हमें पता है कि हमने इस शो को बहुत अपना दिलो जान दिया है, इसकी जोड़ी फैंस को पसंद आते हैं, इसके किरदार फैंस को पसंद आते हैं, तो इस तरह के कमेंट आते रहते हैं। लेकिन इस बार तो पूरी हद ही हो गई कि जो है शो में क्या हो रहा है उससे कोई मतलब नहीं था। लोग जो है मेरी बेटी के बारे में इतने गंदे पर्सनली कमेंट कर रहे थे। तो वैसे तो मैं सोशल मीडिया में रहता नहीं हूँ ज़्यादा, लेकिन जब मैं उन्हें देखता था तो ये सोचता था कि अगर ये मैं देखूँगा तो इससे तो मेरा दिमाग हैंग हो जाएगा, इसीलिए मुझे इस चीज़ से थोड़ा दूर ही रहना चाहिए। तो उन्होंने इस चीज़ से हटकर अपने शो पर पूरा फोकस किया। तो ऐसे में मुझे उनकी एक बात सही लगी, अगर आपको शो पसंद नहीं आ रहा है तो मत देखिए, कोई आपको कह थोड़ी रहा है कि आप देखिए, हम तो बेस्ट से बेस्ट कहानी बना कर दे रहे हैं। भाई पसंद आएगी तो लोग देखेंगे, नहीं पसंद आएगी तो मत देखिए, आपके लिए ही तो बना रहे हैं। लेकिन अगर आपको ही पसंद नहीं आएगी तो फिर हमारी मेहनत किस काम की। लेकिन अगर आप लीप को लेकर हमें इस तरह के टारगेट करेंगे, ये करेंगे, भाई हमें जो है पब्लिक को अच्छे से अच्छा शो देना है। अब वो चाहे हम लीप देकर दें या फिर नया शो लॉन्च करें, चाहे जैसे भी हो। तो मैं उनकी बात से पूरी एग्री हूँ। तो ऐसे में आपकी क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।